पुरानी पेंशन स्कीम को लेकर अलग-अलग राज्यों में मांग भी उठ रही है और कई राज्यों में इस पुरानी पेंशन स्कीम को दुबारा से लागू भी कर दिया गया है राज्यों में पुरानी पेंशन स्कीम को अलड़ी फैसला सरकार ने ले लिया है कि हम दुबारा से पुरानी पेंशन स्कीम लागू करेंगे और इस पुरानी पेंशन स्कीम को लेकर जिमो कश्मीर में भी जबर्दस धरने प्रदर्शन देखने को मिले यहां पर भी सरकारी करमचारी जो है इस पुरानी पेंशन स्कीम को लागू करने के बारे में और इस पुरानी pension scheme को resurrect करने की लगातार मांग कर रहे हैं इसी के चलते केंद्रे वित्तमंत्री निर्मला सीतरमन ने जिस समय अपना बजट पेश किया था उसी समय उनने ये कहा था कि वो एक उच्छिस तरी कमिटी बनाएंगी और उस कमिटी को ये जिमेदारी दी जाएगी कि वो कमिटी ये देखे कि क्या पुरानी pension scheme को लागू करना संबव है पुरानी pension scheme में क्या कुछ अच्छा था जो इस नई pension scheme में लाया जा सकता है इस नई pension scheme को कैसे बहतर बनाया जा सकता है क्या ये नई pension scheme मुलाश्मों के हक में नुकसान दे हैं अगर नुकसान दे है तो बापस पुरступराנी pension scheme पर हम लोग चले जाएंगे तो इन तमाम चीजों पर सोच बिचार करने के लिए और ये देखने के लिए जो pension scheme इस समय जिस pension scheme के तहट सरकारी करमचारी काम कर रहे हैं उस pension scheme को किस तरीके से और बहतर बनाया जा सकता है एक committee बनाई गई है इस committee के chairman finance secretary है finance secretary और secretary expenditure है उसके इलावा DOPT के सच्चिव भी इसके member रहेंगे secretary personal department of expenditure के इसके member रहेंगे और pension front regulatory and development authority जिसको PFRDA भी कहते हैं उसके chairman भी इसके member रहेंगे अब पुरानी pension scheme में और आपको ये भी याद होना चाहिए कि अदर सरकार नई pension scheme new pension scheme 2004 इंट्रिजूस की थी ये contribution pension scheme है जो सरकारी करमचारी है वो जानते हैं कि contributory pension scheme का मतलब क्या है इसका मतलब ये है कि जितना एक करमचारी contribute करेगा और उसके इलावा जैसा performance रहेगा उस investments का जो contributions के जरीए की जाएंगी उसी के तहट एक शखस को जब उसकी retirement होगी उसके वक्त में pension का amount मिलेगा इसमें 10% basic salary का और DA का compulsorily जो है वो deduct किया जाता है और उसके बाद सरकार इसको pension fund में जो है एड करती है हाला कि इसके मकाबले में जो पुरानी pension scheme थी जो सरकारी करमचारियों पर तब तक लागू थी उन तमाम सरकारी करमचारियों पर लागू थी जिनों ने 1 जनवरी 2004 से पहले पहले जो सरकारी मलाजमत में आएं हैं इस scheme के तहट pension amount जो है वो अल्री डिफाइन था वो डिफाइन ये था कि सरकारी करमचारी जो ने जो अपनी आकरी तनखा ली है और जितने साल वो service में रहा है और ये pension का amount guaranteed भी होता था और पूरी जिन्दगी एक pensioner को ये pension मिलती रहती थी आज भी आप अगर अपने घर में देखेंगे बहुत सारे आपके घर के लोग ऐसे होंगे जिनको आज भी pension मिल रहा है जो आज भी pension ले रहे हैं यानि जिन्होंने सरकारी मलाजमत में 30 साल गुजारे, 35 साल गुजारे, 35 साल के बाद retirement हुई, उसके बाद उन्हें एक लंबे वक्त तक वो pension का amount मिलता रहता है हाला कि pension के amount में भी कमी, बढ़ोतरी बढ़ोतरी और कमी ये सब कुछ होता रहता है लेकिन वो एक fixed amount है जो fixed amount मिलता रहता है लेकिन जब नई pension scheme आई और ये जैसे मैंने आपको कहा कि इस pension scheme को लागू करने के बाद सरकारी करमचारी उन्हें जब देखा कि इस नई pension scheme का हमें फाइदा नहीं बलके नुक्सान ये करमचारी कहते हैं इसी के चलते उन्होंने अलग-अलग राज्यों में जबरदस तरीके से पर धरने दिये प्रदर्शन किये जिसके नतीजे में राजिस्तान, चत्तिसगर, जहारखन, पंजाब और हमाचल प्रदेश की सरकार उन्हें माना है कि वो पुरानी pension scheme को लेकर केंदर सरकार की आखिरकार दिक्कत क्या है पुरानी pension scheme को लेकर ये परिशानी है कि इसे फिसकल प्रूडन्स को लेकर सरकार परिशान रहती है यानि ये आपके बजट पर खसारे को एड़ करती है आपके बजट में इस pension scheme से कोई फाइदा नहीं होता और जैसे जैसे आपने अपने सिस्टमों को बहतर करना है जैसे जैसे आपने बजट को और ज़दा अच्छा करना है जैसे जैसे आपने बदलाव लाना है उस बदलाव के लिए जरूरी है कि ये जो फालतू खर्चे आप करते हैं इन फालतू खर्चों को आइस्ता आइस्ता कम किया जाए ताकि आपकी एकॉनमी जो है वो और ज्यादा बहतर हो ये फिसकल पैरामीटर्स है जिन फिसकल पैरामीटर्स पर खरा उतरने की बाद अंतराश्र लेवल पर सरकार उसे की जाती है इसी तरीके से केंदर सरकार ने भी यही चीज़ देखी और इसी को ध्यान में रखते हुए क कि जो इस समय फ्रेमवर्क है इस ट्रक्चर है नाश्रल पैंशन पैंशन सिस्टम का क्या इसके अंदर कोई बदलाव की जरूरत है कमिटी इस पर सोच विचार करेगी और उसके बाद ये भी कमिटी को बताना है कि क्या कुछ कदम उठाने की जरूरत है ताकि इस पैंशन स् जाए कि अगर हम इस तरह का कोई बदलाव करते हैं उसका कोई बड़ा असर या कोई बड़ा नुखसान हमारे बजट को तो नहीं होगा जैसे मैंने आपको पहली का वो और में भी यही लिखा है आम शहरीों को इसका नुखसान नहीं हो ना चाहिए उसके बाद is कमिटी को यह भी कहा गया कि आपके इंद शरकार के किसी को भी अगर अपने साथ इसमें कौउप्ट करना चाहते हैं कॉर्प्ट कर सकते हैं जो आपको इसमें सुझाद दे सकें और आपको स्टेट से कंसल्टेशन करने के लिए भी कमिटी को कहा गया है कि आप राज्यों से भी बात करें जिन राज्यों ने पुरानी पेंशन स्कीम को दुबारा से लागू किया है उनके एक्सपरिमेंट की उनके एक्सपरिमेंट पर उनसे बात करें जानने की कोशिश करें कि क्या पेंशन स्कीम लागू करने से उनके उनको बजट जो उनका बजट है उसमें फाइदा हुआ है या नुखसान हुआ है पुरानी पेंशन स्कीम को रिजर्ट करके वो पश्टा रहे हैं या वो खुश हैं और उसके इलावा डिपार्टमेट और एक्सपिनिचर को कहा गया है कि आप जो है सेकेटेरियल एसिस्टेंस जो है वो इस कमिटी को प्रोवाइड करेंगे तो यानि old pension scheme को revive करने को लेकर क्या old pension scheme को revive किया जाए या नहीं किया जाए इस पर सोच बचार करने के लिए और एक फैसला पुरे देश के लिए लेने के लिए वितमंतराले ने एक कमिटी बनाई है और इस कमिटी को कहा गया है कि आप जो है एक report तयार करें वो report केंदिर सरकार को दे दे और ताकि उस report के जरी हम यह तै कर सकें कि हम old pension scheme को result करएंगे या जो new pension scheme है उस हमें कुछ बदलाव लाकर नए कुछ प्रावधाण डाल कर इसको old pension scheme से बहतर करेंगे